Hello students, good morning all of you. My name is SURINDER RATTAN और आज हम क्लास सेकंड के ईवीएस सब्जेक्ट के chapter number six living things and non living things को रीड करेंगे। तो इस चैप्टर में लिविंग थिंग्स और non living things में क्या डिफरेंस है उसके बारे में बताया गया है। तो हम स्टार्ट करते हैं। Let's begin. Picture A is a living thing. तो पिक्चर ए जो हमें नज़र आ रही है, गॉट नज़र आ रही है, जो कि एक लिविंग थिंग है। Picture B is a non living thing. तो पिक्चर बी है जो वो नॉन लिविंग थिंग है। Can you state two differences between pictures A and B? तो क्या बेटे आप डिफरेंसेस है जो दोनों में क्या डिफरेंस है वो बता सकते हैं? कोई भी दो इनमें का कोई डिफरेंस हो टेबल और गॉट में। तो बेटा गॉट है जो वो एक जगह से दूसरी जगह पे जा सकती है, बट ये टेबल जो है वो स्टेबल है, ये मूव नहीं कर सकता, इसकी लेग्स हैं जो फिक्स हैं, बट जो गॉट है वो जा सकती है इधर उधर, ठीक है, वो खाना भी खा सकती है, ठीक है, बट टेबल खाना नहीं खा सकता। तो मेन डिफरेंस यही जो हमें नज़र आते हैं यहाँ पे, ठीक है। दूसरा ये सांस ले सकती है, टेबल सांस नहीं ले सकता, तो ये नॉन लिविंग है, ठीक है। We can see so many things around us. हम हमारे अराउंड काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो देख सकते हैं। Some of the things are alive. कुछ जो थिंग्स होती हैं, चीज़ें होती हैं वो ज़िंदा होती हैं। They are called living things. For example human beings, जैसे कि हम लोग हैं, ह्यूमन बीइंग्स हैं, ठीक है, तो हम लिविंग हैं, ज़िंदा हैं। एनिमल्स हो गए जैसे कि ये सारे क्या हैं, लिविंग हैं ये भी, ठीक है। सिमिलरली जो इंसेक्ट वगैरह होते हैं, वॉर्म्स वगैरह होते हैं, वो भी क्या होते हैं, लिविंग होते हैं। सिमिलरली ट्रीज हैं जो, वो भी लिविंग थिंग्स होते हैं, ठीक है ना। Next, mountains, soil, table, chair, bed, desk, river, football और ऑल नॉन लिविंग थिंग्स जो हमें नज़र आ रहे हैं पिक्चर्स में, ठीक है। रिवर होगी जैसे कि, तो वो पानी होता है उसमें, वो तो नॉन लिविंग है, ठीक है। सिमिलरली जो स्टोन्स से बने हुए जो माउंटेन्स हैं, ठीक है, तो वो भी क्या है, नॉन लिविंग है, ठीक है ना। सिमिलरली फुटबॉल नज़र आ रही है हमें, टेबल है, चेयर है यहाँ पे, तो ये भी क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स की एग्जांपल्स हैं। Differences between living things and non living things. तो क्या फ़र्क है लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स में, वो हम पढ़ते हैं।
लिविंग थिंग्स ब्रेथ तो लिविंग थिंग्स क्या करते हैं बेटे? जैसे कि हम लोग हैं, वो सांस लेते हैं। इसी तरह से बेटे प्लांट्स भी सांस लेते हैं। Most animals breathe through their nose ज़्यादातर जो एनिमल्स हैं वो अपने नोज़ के थ्रू सांस लेते हैं। Plants breathe through through their leaves तो पत्तों के थ्रू जो प्लांट्स हैं वो अपना सांस लेते हैं। Non living things don't breath breathe sorry ठीक है नॉन लिविंग थिंग्स हैं जो वो ब्रीथ नहीं करते। लिविंग थिंग्स कैन मूव तो लिविंग थिंग्स हैं जो वो मूव कर सकती हैं। They can walk run skip and jump जैसे कि आप लोग हैं लिविंग हैं, ठीक है तो आप सभी कुछ ये कर सकते हैं। वॉक भी कर सकते हैं, चल सकते हैं, ठीक है, भाग सकते हैं स्किपिंग कर सकते हैं, रस्सी कूद सकते हैं, या फिर जंप कर सकते हैं। Plants are the only living things that don't move तो पौधे प्लांट्स हैं जो वो एक एक ऐसे लिविंग थिंग्स हैं जो कि मूव नहीं कर सकते बट वो सांस तो ले सकते हैं। Non living things can't move on their own तो जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो अपने आप मूव नहीं कर सकती। They move only when we push or lift them वो चीज़ें तभी मूव करेंगी जब उनको कोई मूव करवाएगा दूसरा। ठीक है, जैसे कि हम उसको उठाएँ अगर ऑब्जेक्ट को तो वो इधर उधर जाएगा फिर। ठीक है, या फिर अर्थक्वेक वगैरह आ जाते हैं, जैसे उससे भी तो काफ़ी मतलब इस तरह से आ, जो मटेरियल है इधर उधर चला जाता है, ठीक है ना। तो चलो नेक्स्ट देखो living things grow in size तो लिविंग थिंग्स हैं वो पहले आ, सबसे मतलब उनका साइज़ है जो वो जायगोट से बड़ा होता है मतलब एक तरह से, ठीक है। प्लांट्स में भी ऐसा होता है, पहले वो छोटे होते हैं, बिल्कुल बीज होते हैं, ठीक है, तो वो बड़े होते हैं धीरे धीरे ग्रो करते हैं मतलब साइज में। A child grows up and becomes a man तो जो चाइल्ड है, ठीक है, वो मैन या वुमेन बनेगी, ठीक है। नेक्स्ट अ सैपलिंग ग्रोज तो जो सीड्स सीड में जो मतलब निकलता है, ठीक है, पहला प्लांट उसको सैपलिंग कह देंगे, ठीक है, तो वो बड़ी हो जाती है थोड़े से टाइम के बाद बिकम्स अ प्लांट तो सैपलिंग से जो प्लांट है वो बनता है। अब puppy grows and becomes a dog तो पप्पी जब बड़ा हो जाता है छोटा तो क्या बन जाता है वो डॉग बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रोथ दिखाई गई है, जैसे जैसे यहाँ के बेबी छोटा जो जब बच्चा होता है मतलब, ठीक है, तो वो ग्रो नहीं हुआ जब, ठीक है, तो वो इस तरह से हमें दिखता है, ठीक है। वही जब बड़ा हो जाता है तो वो अडल्ट बन जाता है, ठीक है ना, तो वो है जो साइज़ में ग्रो करता है। उसके बाद अडल्ट के बाद जो अगली स्टेज है वो एल्डर की आती है। ठीक है, तो उसमें डेवलपमेंट मतलब सॉरी ग्रोथ है जो वो चलती रहती है धीरे धीरे। ठीक है, कुछ एस्पेक्ट हैं जैसे कि हाइट वगैरह कुछ हद कुछ टाइम के बाद रुक जाती है। ठीक है, चलो वो अलग बातें हैं। नेक्स्ट देखो, non living things do not grow. तो नॉन लिविंग थिंग्स हैं जो वो बड़ी नहीं होंगी। जैसे आपकी कोई आपका कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे आपका टिफ़िन बॉक्स में जो बॉक्सेस हैं, ठीक है, दो, तो वो उतने के उतने साइज़ के ही रहेंगे, ठीक है ना, तो वो टाइम के साथ बड़े थोड़ी होंगे, ठीक है ना। Living things produce their young ones, जो लिविंग थिंग्स हैं वो अपने यंग वंस प्रोड्यूस करते हैं। ह्यूमन बींग्स है बेबीज़, तो ह्यूमन बींग्स हैं जो उनके बेबीज़ होते हैं। यंग वंस मतलब बच्चे, ठीक है, बहुत, ठीक है ना, जैसे आपके यंग ब्रदर या सिस्टर होते हैं तो आपसे छोटे होते हैं वो, ठीक है। बर्ड्स have chicks, तो बर्ड्स के छोटे छोटे मतलब चूज़े वगैरह होते हैं। New plants grow from seeds, तो क्या है बेटा कि जो प्लांट्स हैं वो भी बीजों से उत्पन्न होते हैं, पैदा होते हैं। No living things do not produce their younger ones, तो लिविंग थिंग्स हैं वो अपने ऑफस्प्रिंग्स मतलब बच्चे पैदा नहीं करते, यंग वंस को जन्म नहीं देते, वो नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं। जो living things eat and drink, हम लोग हैं जैसे वो खाना खाते हैं और कुछ पी भी सकते हैं। Non living things not eat और ड्रिंक, तो जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो ना ही खाना खा सकते हैं ना ही कुछ पी सकते हैं। लिविंग थिंग्स कैन क्राई, तो लिविंग थिंग्स क्राई कर सकते हैं जैसे आप लोग करते हो, ठीक है। Get angry and love each other, तो आपके मतलब ह्यूमंस के पास या एनिमल्स लिविंग थिंग्स के पास कुछ फीलिंग्स होती हैं, ठीक है, जब उनको कुछ मतलब इमोशंस होते हैं उनके पास, ठीक है, जिसके कारण वो कई बार रोने लग जाते हैं, खुश हो जाते हैं या गुस्से में आ जाते हैं, ठीक है। तो ये नॉन लिविंग थिंग्स के पास ऐसा फीलिंग्स नहीं होती, ठीक है। कुछ जैसे कि प्लांट्स हैं उनके पास भी कुछ हद तक फीलिंग्स होती हैं, ठीक है, अपनी उनकी बॉडी में चेंज आता है जब कोई टेम्परेचर बढ़ता है या घटता है, ठीक है। तो नॉन लिविंग थिंग्स के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा इस तरह से, ना इमोशंस का ना कोई जो चेंजेस आ रहे हैं एटमॉस्फेयर में उसका, ठीक है। जैसे हमें सर्दी पड़ रही है तो हमें सर, सर्दी लगेगी, है ना। Living things can also taste the different things they eat.
तो लिविंग थिंग्स हैं वो टेस्ट कर सकते हैं अलग अलग चीज़ें जो हम खाते हैं। Non living things can not feel hear see और टेस्ट। जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो कुछ नहीं कर सकते, सुन नहीं सकते, देख नहीं सकते, फील नहीं कर सकते, ठीक है, सेंस ऑर्गन नहीं होते, मतलब उनके टेस्ट नहीं कर सकते। Living things can feel hot air cold, तो लिविंग थिंग्स हैं वो उनको ठंडा या गर्म लगेगा, ठीक है, फील होगा। Non living things don't feel. तो यहाँ पे कुछ दिखाया गया है, living things grow old and die. Living things हैं जो वो आ, बड़े होते हैं और आखिर में मर जाते हैं। Non living things can get old. Non living things हैं जो वो पुरानी हो सकती हैं पर वो ख़त्म मर नहीं सकते कभी भी, ठीक है ना। Man made and natural things, तो मैन मेड थिंग्स क्या होती हैं और नेचुरल क्या होती हैं उसके बारे में बात करेंगे। Mountains, rivers, lakes, hills, springs are natural things. तो बेटा ये जो चीज़ें हम देख देख रहे हैं पिक्चर्स में वो क्या है, नेचुरल थिंग्स हैं। जैसे कि माउंटेन्स हैं, ये ह्यूमंस नहीं बनाए हो, ने नहीं बनाए होते। इसी तरह से रिवर्स, लेक्स हो गई और हिल्स हो गई, पहाड़, पहाड़ियाँ मतलब छोटी, स्प्रिंग्स हो गए, ये सभी नेचुरल थिंग्स हैं जो कि ह्यूमंस नहीं बनाई। They are also non living things. तो यहाँ पे रिवर देख रहे हैं हम, ठीक है, लेक है यहाँ पे एक, तो यहाँ पे एक वाटरफॉल नज़र आ रहा है हमें, ठीक है, वाटर का कोई सोर्स है। तो ये सभी स्प्रिंग्स हो गए जैसे झरने वगैरह, ठीक है, तो वहाँ से पानी निकलता है और फ्लो करता है नीचे की तरफ। तो ये सारी नेचुरल थिंग्स होती हैं। Some non living things are built by man. कुछ को नॉन लिविंग थिंग्स हैं जो इंसान के द्वारा बनाई गई हैं। They are also called man made things. उनका हम मैन मेड थिंग्स भी कहेंगे। Houses, cars, boats, boats, sorry books, buses are man made things. तो ये सभी जो चीज़ें हैं, व्हीकल्स हो गए जैसे कि घर हो गया हमारा, बुक्स हो गई, वो मैन मेड हैं सभी, ठीक है। तो ये था हमारा चैप्टर, बिल्कुल छोटा सा था। इसके बाद एक्सरसाइज भी बिल्कुल छोटी सी है इसकी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। लिविंग थिंग्स ग्रो और do not grow. तो लिविंग थिंग्स पूछ रहे हैं कि ग्रो करती हैं या नहीं, तो वो ग्रो करती हैं। Non living things eat food और don't feed eat food. Living things हैं जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो खाना नहीं खाते। Apple tree is dash. Apple tree क्या है, एक लिविंग थिंग है ना, ठीक है, लिविंग थिंग आएगा आंसर। अब pencil is man made thing, तो पेंसिल है जो वो कौन सी चीज़ है, मैन मेड है, ठीक है, तो यही था answer. A mountain is a natural thing, तो सही है हमारा, ठीक है, नेचुरल थिंग होती है माउंटेन्स। तो हमने क्या करना बेटे, जो तो नेचुरल है उनको क्रॉस करना है, ठीक है, जो मैन मेड है उनको टिक करना था तो इस तरह से आप इसकी टिकिंग कर सकते हैं मतलब ठीक है, टिक कर सकते हैं। टीवी है जो, या कुछ कंप्यूटर वगैरह स्क्रीन हो गई तो मैन मेड होती है वो। जैसे बैग हैं, वो भी मैन मेड हैं, ठीक है, सन है जो वो मैन मेड नहीं है। तो ये था हमारा चैप्टर आज का। Thank you students, okay, have a nice day.